आज अगर आप देखेंगे तो प्रधानमंत्री मोदी को लेकर इस समय दो तरह के इकोसिस्टम बन चुके हैं। एक इकोसिस्टम उन लोगों का है जो मोदी के फैन हैं, भारत के समर्थक हैं, राष्ट्रवादी हैं, और दूसरा इकोसिस्टम उन लोगों का है जो मोदी की वजह से बहुत बेचैन है। जैसे इलॉन मस्क खुद को अब प्रधानमंत्री मोदी का फैन बता रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री मोदी को बॉस कहते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन मोदी से उनका ऑटोग्राफ मांगते हैं। पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा मोदी को रिफॉर्मर इन चीफ कहकर पुकारते हैं। ब्रिटेन के पूर्व प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन मोदी को अपना खास दोस्त कहते हैं। इटली की प्रधानमंत्री मोदी को ग्लोबल लीडर बताती हैं। रशिया के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन प्रधानमंत्री मोदी को महान देशभक्त कहते हैं। इजरायल के पूर्व प्रधानमंत्री नफ्ताली बेनेट प्रधानमंत्री मोदी को इजरायल में उनकी पार्टी ज्वाइन करने के लिए आमंत्रित करते हैं। इंग्लैंड के पूर्व क्रिकेटर केविन पीटरसन मोदी को एक हीरो बताते हैं। तो ये वो लोग हैं। और आपको याद होगा अभी हाल ही में पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री मोदी के पैर छू रहे थे। ये तस्वीरें कौन भूल सकता है जब वहां के प्रधानमंत्री ने उनके पैर छुए। और यहां तक कि पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान भी मोदी को कट्टर ईमानदार बताते हैं अपने देश में। लेकिन दूसरी तरफ भारत में ही प्रधानमंत्री मोदी को विपक्ष के नेता मौत का सौदागर कहते हैं, जहरीला सांप कहते हैं, हिटलर कहते हैं, बिच्छू, नीच, भस्मासुर, चाय वाला, अनपढ़, चोर और गंदी नाली का कीड़ा कहते हैं। जिससे आप इन दोनों इकोसिस्टम्स के बीच जो ब्लैक और व्हाइट का फर्क है उसे आज आप समझ सकते हैं। तो ये दो इकोसिस्टम हैं जो काम कर रहे हैं इस वक्त, ना सिर्फ भारत में बल्कि पूरी दुनिया में ये इकोसिस्टम काम कर रहे हैं। और प्रधानमंत्री मोदी के इस अमेरिका यात्रा के दौरान भी ये दोनों इकोसिस्टम्स काम कर रहे हैं। एक वो जिसमें दुनिया के बड़े बड़े लोग, सफल लोग, सफल नेता, उद्योगपति, खिलाड़ी, प्रधानमंत्री मोदी के बारे में अच्छी बातें कह रहे हैं, उन्हें ग्लोबल लीडर बता रहे हैं, अपना दोस्त बता रहे हैं। और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो मोदी को किसी भी चीज का कोई श्रेय देना नहीं चाहते और वो अभी से ये कहने लगे हैं कि मोदी की यात्रा फ्लॉप है। और आपने देखा होगा अमेरिका में 75 सेनेटर्स ने ये चिट्ठी भी लिख दी कि क्यों जो बाइडन को मोदी से कड़े सवाल पूछने चाहिए।
अब आप ये देखिए कि कांग्रेस पार्टी प्रधानमंत्री मोदी को किसी भी चीज का श्रेय क्यों नहीं देना चाहती। आज न्यूयॉर्क में जब प्रधानमंत्री मोदी का शानदार स्वागत हुआ तो कांग्रेस पार्टी ने कहा कि इससे ज्यादा शानदार स्वागत तो भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का अमेरिका पहुंचने पर हुआ था और वर्ष 1949 में अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति हैरी एस ट्रूमन ने स्वयं हवाई अड्डे पर जाकर उनका स्वागत किया था। इसी तरह प्रधानमंत्री मोदी के लिए 22 जून को व्हाइट हाउस में जिस स्टेट डिनर का आयोजन हो रहा है, इस पर भी कांग्रेस पार्टी कहती है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू को तो दो बार अमेरिका में स्टेट डिनर के लिए आमंत्रित किया गया था। तो कांग्रेस पार्टी का कहना है कि जो सम्मान आज प्रधानमंत्री मोदी को मिल रहा है, इससे कहीं ज्यादा सम्मान तो प्रधानमंत्री नेहरू को मिला करता था जब वो अमेरिका की यात्रा पर गए थे। मोदी को जो सम्मान मिल रहा है ये तो उसके सामने कुछ भी नहीं है। और आज जब अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर प्रधानमंत्री मोदी ने न्यूयॉर्क स्थित संयुक्त राष्ट्र के मुख्यालय पर एक विशेष कार्यक्रम को संबोधित किया और वहां दुनिया के 135 देशों के साथ योग किया, तो कांग्रेस इस पर भी यही कह रही है कि योग तो पंडित जवाहरलाल नेहरू किया करते थे। और कांग्रेस ने पंडित नेहरू के शीर्षासन करते हुए एक तस्वीर भी आज जारी की है, जिसमें यह बताने की कोशिश की गई है कि योग का जो असली महत्व है वो तो असल में पंडित नेहरू ने समझा था, प्रधानमंत्री मोदी तो बहुत बाद में आए हैं। लेकिन सच क्या है? सच यह है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू कभी भी भारत की योग संस्कृति को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर पहचान नहीं दिला पाए। हो सकता है वो जरूर योग करते होंगे, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो आज हो रहा है वो नहीं कर पाए। जबकि वर्ष 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद जब नरेंद्र मोदी पहली बार अमेरिका गए तो उन्होंने संयुक्त राष्ट्र में दुनिया को योग का मूल मंत्र दिया और साल में एक दिन योग को समर्पित करने का आह्वान किया। और उनके इस प्रयास से ही 21 जून को हर साल दुनिया अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के तौर पर मनाती है। लेकिन कांग्रेस सिर्फ राजनीति के लिए इसका श्रेय प्रधानमंत्री मोदी को अब भी नहीं देना चाहती, लेकिन पूरी दुनिया आज इस बात को स्वीकार कर रही है। आज आपको हम वो तस्वीरें दिखाएंगे। ऐसा माना जाता है कि अमेरिका का योग से परिचय स्वामी विवेकानंद ने कराया था, जब वो 130 साल पहले वर्ष 1893 में अमेरिका के शिकागो में हुई धर्म संसद में हिस्सा लेने के लिए वहां गए थे। और इसके बाद अमेरिका में योग की इस भारतीय संस्कृति का इतना विस्तार हुआ कि एक सर्वे के मुताबिक आज अमेरिका के 34 करोड़ लोगों में से 3.5 करोड़ लोग नियमित रूप से योग कर रहे हैं और खुद को फिट रखने के लिए योग की क्लासेस भी लेते हैं।
हालांकि स्वामी विवेकानंद ने कभी कल्पना नहीं की होगी कि एक दिन ऐसा आएगा जब आजाद भारत के प्रधानमंत्री के साथ दुनिया के 135 देशों के प्रतिनिधि अमेरिका में संयुक्त रूप से योग करेंगे। और इसके साथ ही आज एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड स्थापित हुआ है। लेकिन आज न्यूयॉर्क में क्या हुआ उसकी तस्वीर आप देखिए, यही है वो नया वर्ल्ड रिकॉर्ड। आज न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र के मुख्यालय पर अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर विशेष कार्यक्रम हुआ और इसकी अध्यक्षता खुद प्रधानमंत्री मोदी ने की। और इस दौरान उन्होंने कुल 135 देशों के प्रतिनिधियों के साथ योग किया, जो कि खुद एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। और आज ये वर्ल्ड रिकॉर्ड गिनीज बुक में भी दर्ज हो गया। और आज इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत का योग अब एक वैश्विक आंदोलन बन चुका है। आप इन तस्वीरों को भी देखिए जिनमें 72 साल के प्रधानमंत्री मोदी जब योग कर रहे थे तब मुश्किल से मुश्किल आसन भी वो बहुत आसानी से कर पा रहे थे। आज आप उनकी ये फ्लेक्सिबिलिटी देखिए कि आज जब उन्होंने योग किया तो जिन आसनों को बहुत मुश्किल माना जाता है, इन आसनों के लिए आपको एक बहुत फ्लेक्सिबल बॉडी की जरूरत होती है, ऐसे आसन भी आज प्रधानमंत्री मोदी पूरी परफेक्शन के साथ कर रहे थे। इन तस्वीरों को आप देखिए। संयुक्त राष्ट्र के मुख्यालय पर प्रधानमंत्री मोदी 135 देशों के प्रतिनिधियों का नेतृत्व कर रहे हैं।
ये गर्व का पल लग रहा है भारतीय न होने।
This is a very good moment for us. Hindi में तो ये बात yeah.
बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके, बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। मैं हिस्ट्री चैनल से हूँ, स्पेशल आपको लेकर आया था यहाँ पे।
किस तरह का यहाँ पर आपको लग रहा है जो सारे लोग अभी योगाभ्यास कर रहे हैं, सारी दुनिया एक साथ मिलकर?
It's amazing to see so many people from different countries come together to do yoga with the Prime Minister.
Yoga is portable. You can do it at home or at work or in transit. Yoga is flexible. You can practice it alone or in a group, learn from a teacher or be self-taught. Yoga is unifying. It is for everyone, for all ethnicities, for all faiths and for all cultures. Yoga is truly universal.
गायक जो है वो अपने मन में कुछ ना कुछ गुनगुनाता तो रहता है ऐसे ऐसे समय पे। कौन सा गीत आ रहा है मन में इस समय?
ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।